आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आपने इस वीडियो का पीडीएफ फाइल लेना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। बिना स्पेस दिए आप सुनील स्टार सर सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। वहां पे आपको इस लेक्चर का पीडीएफ फाइल और बाकी के अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट लेक्चर्स और मैं पढ़ाता हूं और उनके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स भी मैं सेंड करता रहता हूं। तो चलिएगा, 3 april 2020 आज हो चुका है और 3 april 2020 के हम लोग इंपॉर्टेंट current affairs जो है इस वीडियो सीरीज में आज पढ़ने वाले हैं। साथ के साथ जानेंगे हम लोग latest update on coronavirus pandemic जो चल रहा है अभी। सबसे पहले इसी के बारे में जानते हैं। और एक बहुत ही बुरी खबर मैं कह रहा हूं आप और हमारे सबके लिए है कि ये कोरोना के केसेस जो हैं वो 10 लाख से भी ऊपर हो चुके हैं। फिलहाल जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो 10 लाख और 9,841 के आसपास केसेस हैं। हो सकता है जब आप इसे देखें तो ये इससे भी ज्यादा केसेस आपको देखने को मिले। तो एक बुरा सपना शुरू हुआ था काफी महीने पहले और अब ये रुकने का, थमने का नाम नहीं ले रहा और बढ़ रहा है बहुत तेजी से। और एक उससे भी बुरा सपना ये है, बुरी बात ये है कि दुनिया भर में मौतें 50,000 से ज्यादा क्रॉस कर चुकी है। मतलब बहुत तेजी से इंक्रीज हो रहे हैं ये नंबर सारे के सारे। हाँ, एक पॉजिटिव न्यूज ये है कि रिकवर जो है वो भी काफी ज्यादा अब हो रहे हैं। लगभग 2,11,942 लोग जो हैं वो रिकवर हो चुके हैं। लेकिन उम्मीद ये है कि प्लीज ये केसेस जो हैं यहाँ से ये केस खत्म हो जाए लगभग, या ये रुक ही जाए यहीं पे बस अब, और ये भी यहाँ पे रुक जाए ऑलमोस्ट, आगे ना बढ़े। अब बात करता हूं दुनिया में, मैं तो नंबर 1 अमेरिका पे है। अमेरिका ही है, लगभग 2.5 लाख केसेस होने जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। 5,000 से भी ज्यादा मौतें हो चुकी है। इटली लगातार दूसरे नंबर पे है और 13,000 से भी ज्यादा मौत हो चुकी है। स्पेन तीसरे पे है, चौथे पे अब चाइना नहीं रहा है, जर्मनी। मैंने कल आपको पढ़ाते टाइम जिक्र किया था कि कल ऐसा हो जाएगा, पॉसिबिलिटी है, और आज ये वही हुआ, ठीक है। आज चाइना जो है वो पांचवें नंबर पे जा चुका है, ठीक है। चौथे नंबर पे जर्मनी आ चुका है। चाइना में बात देखा जाए न्यू केसेस है वो बहुत ही कम नजर आ रहे हैं, लगभग 30-35 केस नहीं आ रहे और 5 या 6 लोग ही जो है उनकी डेथ हो रही है। जर्मनी जो है वो लगातार बढ़ रहा है और अब बारी है पांचवा स्थान लेने की फ्रांस की, जिस तरीके से ये ग्रो कर रहा है। अपने भारत की बात करता हूं तो रिसेंट डेज के अंदर 2-3 दिनों के अंदर ही देखने को ये मिला है कि जो कंफर्म केस है वो लगभग 2,500 से ज्यादा हो चुके हैं और 72 लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें महाराष्ट्र स्टेट फिलहाल के लिए टॉप में है, फिर तमिलनाडु है, फिर दिल्ली है, और अगेन आपके ये जो है बाकी राज्य तो हैं ही हैं। अभी अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, त्रिपुरा, नागालैंड वो अछूते राज्य हैं जहां पे मतलब COVID- 19 का कोई केसेस देखने को नहीं मिला।
चलिएगा, हम लोग हमारे क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारे लिए क्वेश्चन या इंपॉर्टेंट चीज ये है कि गवर्नमेंट ने अपना जो है COVID- 19 को ट्रैकिंग करने के लिए एक आरोग्य, आरोग्य सेतु नामक एक एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च किया है। ये आरोग्य सेतु एप्लीकेशन जो है स्मार्टफोन में आईओएस और के साथ में एंड्रॉयड उन दोनों के लिए ही काम करेगा। जैसे ही एप्लीकेशन डाल के, डालने के बाद में ये तो या तो हमारे मोबाइल डेटा को लोकेट करेगा या ब्लूटूथ के द्वारा अगर हम किसी के भी आसपास किसी दायरे में गए हैं कोरोना पॉजिटिव के या उसके 6 फीट के रेडियस के विदिन जाते हैं तो ये हमें जो है नोटिफाई कर देगा। तो इस टाइप का ये एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? ये electronics and information technology department ने किया है, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके यूनियन मिनिस्टर का नाम है रविशंकर प्रसाद। अगर मैं आगे बढ़ता हूं तो एक और बहुत इंपॉर्टेंट है कि Wimbledon Tennis Tournament जो है वो कैंसिल हो गया। ये पहली बार ऐसा हुआ है वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद में, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में ऐसा पहली बार हुआ है कि ये Wimbledon Tennis Tournament जो है वो कैंसिल हुआ है आपका इसी coronavirus के चलते हुए। अब ये बेसिकली होना कब था? ये होना तो था आपका अभी जून से और जून जुलाई के अंदर 2020 में, लेकिन अब इसे अगले ही साल कर दिया गया, 2021 के अंदर कर दिया गया है। पूछा जाए कि विंबलडन क्या चीज है, तो ये दुनिया का सबसे पुराना टूर्नामेंट है। उन 1877 में इसे शुरू किया गया था। इस टूर्नामेंट में जो है मेंस का सिंगल्स और डबल्स होता है और वुमेन्स के लिए भी सिंगल और डबल होता है, और ऑल्सो मिक्स डबल भी होते हैं आपके इसके अंदर। ठीक है, आगे बढ़ूं मैं क्विज की ओर, तो विश्व ऑप्टिज्म या हिंदी में कहे तो आत्म केंद्रित जागरूकता दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? 2 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व ऑप्टिज्म दिवस। इस बार का थीम क्या था? इस बार का थीम आपको याद रखना है द ट्रांजिशंस ऑफ अडल्टहुड। ये इस बार 2020 का थीम था इसका। अब मन में सवाल ये आ रहा है कि ऑप्टिज्म होता क्या है, तो देखिएगा ऑप्टिज्म क्या है, ये कॉम्प्लेक्स न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है आपका, यानी कि दिमागी एक, एक प्रकार का आपका डिसऑर्डर होता है ये। इसमें प्रॉब्लम क्या होता है कम्युनिकेशन में, इंटरेक्शंस में। देखो मतलब जिसको भी ऑप्टिज्म होता है तो वो बेसिकली ना इस टाइप का होता है, कम्युनिकेशन गैप रहता है सबसे ज्यादा उसका। वो यूं समझता है कि मेरे को कोई प्यार नहीं करता, मैं दुनिया में सबसे अलग टाइप में हूँ, या वो मतलब अपने ही ख्यालों में रहते हैं और वो अपना मतलब वो चाहते हैं कि जैसा मैं हूँ वैसे ही सामने वाला हो जाए मेरे सामने। ये बीमारी लगभग 2 से 3 साल की एज में ही जो है आती है आपकी। और डब्ल्यू एच ओ ने इसे आ, कहा है कि दुनिया भर में लगभग 160 आ, बच्चे ऐसे हैं, ठीक है, जो कि इससे ऑप्टिज्म से जो हैं वो ग्रसित हैं आपके। हालांकि इतनी कॉमन नहीं है लेकिन फिर भी आ, है तो सही ये आपकी।
डिसऑर्डर है, ठीक है, ब्रेन का डिसऑर्डर है, ये भी आप याद रखिएगा। केंद्र सरकार के अनुसार जम्मू कश्मीर में कितने साल से रहने वाले नागरिक डोमिसाइल के हकदार होने वाले हैं? तो केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में जो लगातार पंद्रह साल से रह रहा है वो वहां के जो है वो नागरिक डोमिसाइल, जो वहां का आपका जो क्या कहते हैं, जैसे आप हरियाणा में रहते हैं तो हरियाणा का डोमिसाइल बन जाता है आपका, वैसे ही वहां के डोमिसाइल के लिए जो सिविलियन डोमिसाइल बनेगा वो पंद्रह साल तक कोई रह रहा होगा उसके लिए। के साथ में ये भी कहा है उन्होंने, जो बच्चा जिस जिन बच्चों ने सात वर्ष तक यहाँ के स्कूल में पढ़ाई की है, जैसे दसवीं या बारहवीं कक्षा की परीक्षा दी है, उनको भी डोमिसाइल मिल जाएगा। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल का नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, जिनको शॉर्ट फॉर्म में जीसी मुर्मू के नाम से भी पुकारा जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हाल ही में किस देश ने COVID- 19 पर अंतरराष्ट्रीय चित्रकला प्रतियोगिता लॉन्च की है? अंतरराष्ट्रीय चित्रकला प्रतियोगिता जो है वो लॉन्च की है अभी हाल ही ने हाल ही में अपने प्यारे देश भारत ने ही। कौन से डिपार्टमेंट ने की है? डिपार्टमेंट का नाम है भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद, यानी कि आईसीसीआर। इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म आप जानना चाहते हैं तो है Indian Council for Cultural Relations. ये जो है आपकी इसकी स्थापना 1950 में हुई थी, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद द्वारा स्थापना की गई थी, जो कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। इसका उद्देश्य है कि भारत में सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करना। इसके डीजी यानी कि डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है? अखिलेश मिश्रा है। इसके प्रेसिडेंट यानी कि इसके आपके राष्ट्रपति, इसके जो अध्यक्ष राष्ट्रपति हैं आपके विनय सहस्त्रबुद्धे हैं। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है। इसकी स्थापना 9 अप्रैल 1950 को हुई थी। और ये कार्यक्रम क्यों किया गया है? ताकि COVID- 19 के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए। वैसे देखा जाए तो जागरूक कोई कम नहीं है फिलहाल के लिए, लेकिन इसमें पॉजिटिव वे से भी घरों में रहें, बचाव रखें, साफ सफाई रखें, हाथ धोएं। ऐसे हमारे भारत के बारे में आप सभी जानते ही होंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है और कैपिटल न्यू दिल्ली है। करेंसी हमारी इंडियन रुपी रुपीज है, आईएनआर। अगला सवाल जो है हमारा वो केंद्र सरकार ने COVID- 19 विश्व वैश्विक महामारी के लिए मनरेगा मजदूरी में औसतन कितने रुपए की वृद्धि की है? अभी ये बताते हुए मुझे भी शर्म आ रही है, बीस रुपए की वृद्धि की है, तुम्हें शर्म नहीं आई भाई? मनरेगा मतलब बीस रुपए तुमने बड़ा उपहार दिया, अरे मतलब दो सौ रुपए तो एटलीस्ट कर ही देते, ठीक है, बीस रुपए की क्या बताएं अब इनके बारे में यार। हम अगला सवाल है कि हाल ही में किस राज्य में Corona Watch mobile application launch की है? Corona Watch मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च की है हाल ही में कर्नाटक राज्य ने। बी ऑप्शन सही है इसका। इससे होगा क्या कि कर्नाटक सरकार ने कोरोना संक्रमित लोगों की मूवमेंट को ट्रैक ट्रैक करने के लिए और संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए किया है। जिनको कोरोना पॉजिटिव जो है या कोरोना सस्पेक्टेड जो है आपके, उनके हाथ पे ये वॉच लगा दी जाएगी और जहां जहां जाएंगे उनके मूवमेंट को ट्रैक किया जाएगा किस किस एरिया के दौरान। बात की जाए तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री का नाम है बी एस येदियुरप्पा और राज्यपाल का नाम है वज्जू भाई वाला। अगले सवाल की ओर जाते हैं हम लोग, और उससे पहले हम लोग जान लेते हैं कि जो हमारा कर्नाटक है, कर्नाटक का कैपिटल क्या है? कर्नाटक का कैपिटल है आपका बेंगलुरु। बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी भी कहा जाता है, मैप में देख लीजिएगा आप लोग। बेंगलुरु जो है इसको सिलिकॉन सिटी कहते हैं। हरियाणा का सिलिकॉन सिटी गुरुग्राम है, ये भी आप याद रखिएगा। अगला सवाल है कि हाल ही में आईआईटी ने कम लागत वाले पोर्टेबल वेंटिलेटर बनाने की घोषणा की है। तो पोर्टेबल वेंटिलेटर बनाने की घोषणा की है इनमें से कौन से आईआईटी ने? तो आईआईटी कानपुर ने ऐसा किया है पोर्टेबल वेंटिलेटर। वेंटिलेटर वो मशीन होती है जिसको सांस लेने में तकलीफ होती है, आ, उनके लिए ये बनाई जाती है, ठीक है। इस पे पर्टिकुलर वेंटिलेटर क्या होता है पूरा इसका डिटेल जो है मैं आप लोगों के लिए आ, बहुत जल्द एक वीडियो बनाने वाला हूं। इवन आपको वो हो सकता है मोस्ट प्रॉब्ली कल ही मिल जाए, ठीक है। कल ऑलमोस्ट कल मिल ही जाएगा आपको, ठीक है। आज शाम को पांच बजे, ठीक है, फिर से आपके लिए एक वीडियो होगा जिसमें आप ये जानेंगे या सीखेंगे कि जो दिल्ली के अंदर आपका तबलीगी नमाज पढ़ने वाले लोग थे उनको, उनके खिलाफ एफआरआई दर्ज की गई है, या बहुत सारे कनिका कपूर के खिलाफ भी एफआरआई दर्ज की गई है। तो आईपीसी के बारे में समझाऊंगा, सीआरपीसी के बारे में बताऊंगा, ठीक है, कि आईपीसी के कौन सा आर्टिकल है आपका, कि एक जैसे दो सौ उनहत्तर सेक्शन है, एक दो सौ सत्रह सेक्शन है, इनमें क्या है बेसिकली और कैसे कैसे जो है इतिहास में आईपीसी की धारा के तहत बीमारी फैलाने वालों के खिलाफ में ऐसी जो है ये आईपीसी की धारा लगाई जा रही है। तो पूरा डिटेल आज शाम को सही पांच बजे आप जो है StarEducationbySunilSir YouTube channel पे आइएगा और देखिएगा, कमेंट भी कीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा। बात करता हूं मैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। लखनऊ किस नदी के किनारे है? गोमती नदी के किनारे, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है, गोमती नदी के किनारे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है। हाल ही में किस राज्य ने COVID- 19 के चलते वेतन में कटौती की घोषणा की है? तो वेतन में कटौती की घोषणा की है महाराष्ट्र और तेलंगाना के दोनों स्टेट्स ने। सी ऑप्शन सही रहेगा हमारे इस क्वेश्चन का। मुख्यमंत्री, विधानसभा सदस्य, विधानसभा परिषद और अन्य विभाग के जितने भी प्रतिनिधि है, क्लास ए क्लास बी के कर्मचारी, अब इनका सबका 60% और क्लास ए और बी का इनका 50% जो है, जैसे मान लेते हैं इनकी सैलरी अगर एक लाख रुपए है तो अब इनको मिलेगी इस महीने, महीने मिलेगी पचास हजार रुपए सैलरी।
तेलंगाना और महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र का कैपिटल तो मुंबई है, चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे है और राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी है। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना की जो कैपिटल है वो हैदराबाद है और मुख्यमंत्री का नाम चंद्रशेखर राव है और राज्यपाल का नाम सौंदरराजन है आपका। हाल ही में किस देश में रहने वाली भारतीय मूल की मशहूर वायरोलॉजिस्ट गीता राम जी को Coronavirus की वजह से मौत हो चुकी है? वायरोलॉजिस्ट की जो गीता राम जी हैं इनकी आ, मौत हुई है। कहाँ पे मौत हुई है? दक्षिण अफ्रीका में, भारतीय मूल की है लेकिन दक्षिण अफ्रीका में इनकी मौत हुई है Coronavirus की वजह से। वैसे दक्षिण अफ्रीका में इसका कहर बहुत ज्यादा तो नहीं है, अब तक लगभग चार पांच ही मौतें हुई है वहां पे। और ये है आपकी गीता। बात की जाए कि वायरोलॉजी होती क्या है, तो वायरोलॉजी क्या होती है? Virology all about understanding virus, virus के अध्ययन को, को ही वायरोलॉजी कहा जाता है, ठीक है। और बात करूं मैं साउथ अफ्रीका की तो यहाँ की कैपिटल जो है वो एक तो प्रिटोरिया है, एक कापटाउन है और एक ब्लूमफोंटेन है। तीन कैपिटल है यहाँ की। करेंसी साउथ अफ्रीकन रैंड है और प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा है। अगले सवाल की ओर जाते हैं तो भारत के किस राज्य के प्रसिद्ध शक्तिपीठ त्रिपुर सिंदूरी मंदिर के पास सरे इक्यावन शक्तिपीठों की प्रकृति वाला दुनिया का पहला मंदिर बनेगा? मतलब आप कह सकते हैं कि इक्यावन शक्तिपीठों का दुनिया का पहला मंदिर जो है वो कहाँ बनाया जा रहा है? वो बनाया जा रहा है त्रिपुर से ही, आप समझ सकते हैं त्रिपुरा के अंदर। इसके लिए लगभग 142 एकड़ भूमि जो है इसको आवंटित की गई है, ठीक है। उदयपुर मोजा रोड पर स्थित फूल कुमारी गांव में बनेगा ये आपका, ठीक है। अगर आप यूपीएससी एस्पिरेंट्स है तो आपको इतनी सारी चीजें डिटेल में होनी ही चाहिए याद। त्रिपुरा की बात करूं तो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है, मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देब है। कमेंट में मुझे आप त्रिपुरा के राज्यपाल का नाम बताइएगा क्या है। पीएनबी और किस बैंक ने रेपो रेट जो है वो जुड़ी ब्याज दर को 0.7% तक कम कर दिया है? तो इंडियन ओवरसीज बैंक जो है उसने लगभग 0.7% तक जो है रेपो रेट जो है और ब्याज दर है उनको कम कर दिया। इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई में है। सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है उनका नाम श्री कर्णम शेखर है और 10 फरवरी 1937 को इसकी स्थापना हुई थी। तो चलिएगा आज के current affairs इतने ही थे। आज का लेक्चर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, आप देखते जरूर है पर आप लाइक करना भूल जाते हैं। लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को अगर नहीं किया है। कल फिर एक नई अपडेट्स के साथ मिलूंगा, तब तक के लिए आप।